तो दोस्तों, जैसा कि हम सब लोग जानते हैं कि what if की टीवी सीरीज आ रही है जिसमें हम लोग को marvel मूवीज की ऑल्टरनेट रियलिटी पता चलेगी। लेकिन क्या हो दोस्तों, अभी जो what if TV series आ रही है वो फेज वन टू थ्री के बारे में, उसके बाद जब फेज फोर मूवीज आएंगी तो उसकी भी what if series बन जाएगी। लेकिन इन सब के अलावा दोस्तों हो हम लोग को कोई ऐसी what if TV series देखने को मिले जिनकी कोई मूवीज ना बनी हो, लेकिन उनकी फोर्थ पार्ट आने की पॉसिबिलिटी थी जो कि आई ना। For example Captain America four, Iron Man four, और अगर हम लोग बात करें थॉर फोर की तो उसकी what if क्या बनेगी, ये तो एक्चुअली में आ रही है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग एक यूनिक what if की बात करेंगे जो कि होगी ironman 4 के बारे में। क्या हो दोस्तों, अगर marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में ironman 4 बनती तो यहाँ पर टोनी स्टार्क कैसे काम करता। हम लोग दोस्तों इस मूवी को दो तीन एस्पेक्ट से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले टेक्नोलॉजिकल एस्पेक्ट, उसके बाद टोनी स्टार्क के रिलेशनशिप एस्पेक्ट, उसके बाद टोनी स्टार्क की नई टीम जो कि टोनी स्टार्क खुद बनाएगा। तो दोस्तों कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके ये बताइए, अगर आपको मौका मिले कि आपको ironman 4 देखने को मिलेगी लेकिन उसकी जगह आपको थॉर 4 नहीं देखने को मिलेगी, तो आप कौन सी मूवी देखना पसंद करेंगे, आयरन मैन की थॉर 4? साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी ComicBook Talks फैमिली का हिस्सा बन जाए। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं टोनी स्टार्क के टेक्नोलॉजिकल एस्पेक्ट से। यानी दोस्तों what if की टीवी सीरीज में या फिर क्या ironman 4 movie में हम लोग को टोनी स्टार्क की कौन सी नई टेक्नोलॉजी दिखाई देगी। दोस्तों यहाँ पर अगर हम लोग बात करें आयरन मैन के आर्मर की, तो उसका सबसे लेटेस्ट आर्मर हम लोग देखे थे एवेंजर्स एंड गेम में, जो कि था मार्क 85 आर्मर, जो कि काफी इवॉल्व आर्मर था। लेकिन दोस्तों इन सब के अलावा अगर आयरन मैन की टेक्नोलॉजी को और आगे जाना है तो आयरन मैन को एक और सुपर हीरो के साथ काम करना पड़ेगा जो कि वकांडा में है, जिसका नाम है शूरी। हालांकि टोनी स्टार्क कभी ऐसा नहीं करेगा, लेकिन अगर अर्थ पर थ्रेट आता है और शूरी प्रेजेंट रहती है तो टोनी स्टार्क को अपनी टेक्नोलॉजी वकांडा के साथ शेयर करनी पड़ेगी और वकांडियन टेक्नोलॉजी को भी समझना पड़ेगा। हालांकि कुछ थ्योरी ऐसी भी कहती है कि एवेंजर्स एंड गेम में टोनी स्टार्क ने वकांडियन टेक्नोलॉजी को स्टडी करके अपना मार्क 85 आर्मर बनाया था, लेकिन कभी उसका रेफरेंस नहीं मिला। तो हो सकता है आगे जाके हमें कुछ ऐसा देखने को मिले अगर what if की टीवी सीरीज आती है। इन सब के अलावा दोस्तों टोनी स्टार्क के कुछ ऐसे आर्मर है जो कि कॉमिक बुक में तो बहुत चर्चा में है लेकिन कभी मूवीज में नहीं दिखाई दिए, जैसे कि थॉर बस्टर, थैनोस बस्टर और गैलेक्टस बस्टर। दोस्तों अगर हम लोग बात करें हल्क बस्टर सिर्फ आर्मर की, तो हम लोग को उसके दो अपग्रेड दिखाई दिए थे, पहला एवेंजर्स एज ऑफ अल्ट्रॉन में और दूसरा एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर में। वैसे मेरे बहुत से दोस्त कह रहे थे कि उन दो सुपर आर्मर का भी कंपेयर किया जाए, दोस्तों बहुत जल्दी ऐसा कंपैरिजन जरूर आएगा। लेकिन इन सब के अलावा दोस्तों अगर हम लोग बात करें थॉर बस्टर आर्मर की, तो इसकी कभी टोनी स्टार्क को जरूरत पड़ी नहीं। लेकिन क्या होता अगर थैनोस इन्फिनिटी वॉर के समय थॉर को ही माइंड कंट्रोल करके अर्थ पे भेज देता ताकि वो उसके लिए इन्फिनिटी स्टोन्स लाए, तब क्या हो। यहाँ पे तब टोनी स्टार्क को थॉर बस्टर आर्मर निकालना पड़ता, लेकिन कभी ऐसा हुआ नहीं। तो क्या ironman 4 में हम लोग को कुछ ऐसे आर्मर जरूर देखने को मिलेंगे? ऐसा हो सकता है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों टोनी स्टार्क हो सकता है अपने लैब में कुछ ऐसे आर्मर बना रहे हो जहाँ पे वो यूज करता हुआ ना दिखाई दे, लेकिन उसकी एक झलक जरूर दिखाई दे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे टोनी स्टार्क को लगे कि इन केस अगर थॉर को किसी तरह कंट्रोल कर लिया गया तो आगे की फ्यूचर मूवीज में क्या होगा, इसलिए हो सकता है ironman 4 movie में हम लोग को एक झलक थॉर बस्टर आर्मर की भी दिखाया जाए। वैसे दोस्तों मैं आपसे एक और बात बताना चाहता हूँ, यहाँ पे दोस्तों जब मल्टीवर्स का यूज हो रहा है तो यहाँ पे हम लोग को पता है कि लोकी की टीवी सीरीज में हम लोग को ऑल्टरनेट रियलिटी के लोकी दिखाई देंगे, जैसे कि फीमेल वर्जन लोकी और एक क्लासिक लोकी भी दिखाई देगा। यानी दोस्तों थॉर के भी कई ऑल्टरनेट वर्जन होंगे जो कि हो सकता है कभी अर्थ पे आ जाए, यानी कि करंट रियलिटी में। तो उनमें से कुछ वर्जन इविल भी हो सकते हैं जिनसे टोनी स्टार्क को फाइट करना पड़े ironman 4 movie में। इन सब के अलावा दोस्तों एक और बस्टर आर्मर की बात करते हैं जो कि है गैलेक्टस बस्टर। हालांकि इस आर्मर की जरूरत हम लोग को पड़ेगी avengers 5 movie में, लेकिन इसकी प्रिपरेशन हो सकता है टोनी स्टार्क बहुत पहले कर ले, क्योंकि दोस्तों टोनी स्टार्क को गैलेक्टस के बारे में पता होगा और उसकी टेक्नोलॉजी अपग्रेड हो गई होगी, उसे ये पता होगा कि यूनिवर्स में गैलेक्टस कहाँ है और उसका अगला टारगेट कौन होने वाला है। आप लोग को याद होगा एनिमेटेड सीरीज में जब एवेंजर्स में गैलेक्टस आया था, टोनी स्टार्क ने गैलेक्टस के लिए एक ऐसा प्लैनेट खोजा था जिसे गैलेक्टस कंज्यूम करके खुद बेहोश हो गया था, यानी उस प्लैनेट की एनर्जी इतनी ज्यादा थी जिसे गैलेक्टस कंज्यूम नहीं कर पाता। हालांकि वो एनिमेटेड सीरीज काफी ज्यादा अच्छी थी और यहाँ पे भले हम लोग को Marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में थैनोस बस्टर आर्मर की झलक नहीं दिखाई दी, लेकिन गैलेक्टस बस्टर आर्मर जरूर होना चाहिए। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये आता है कि अगर करंट रियलिटी की बात करें, ironman 4 तो पॉसिबल है नहीं, तो यहाँ पे क्या हम लोग कभी गैलेक्टस बस्टर आर्मर दिखाई देगा? तो जी हाँ दोस्तों, Marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में अभी भी ऐसे बहुत से सुपर हीरो हैं और कुछ सुपर हीरो तो आने वाले हैं जो कि गैलेक्टस बस्टर आर्मर बना सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल शूरी, उसके बाद अगर मॉर्गन स्टार्क बड़ी हो जाती है, यानी दोस्तों अगर क्या avengers 5 आती है उसमें काफी टाइम गैप होता है तो मॉर्गन स्टार्क को बड़ा दिखाया जाएगा, तो यहाँ पर दोस्तों वो भी गैलेक्टस बस्टर आर्मर बना सकती है। चलिए दोस्तों आते हैं अपने अगले एस्पेक्ट पर जो कि रिलेटेड है टोनी स्टार्क के रिलेशनशिप से। यहाँ पे दोस्तों अगर टोनी स्टार्क होता है ironman 4 में तो वो मॉर्गन स्टार्क को और अच्छे से ट्रेन करता है, क्योंकि वो भी साइंस जीनियस है और मॉर्गन स्टार्क को भी टेक्नोलॉजी में इंटरेस्ट होता। इन सब का दोस्तों टोनी स्टार्क और मॉर्गन स्टार्क शूरी के साथ भी काम करते हैं और यहाँ पे हो सकता है शूरी कुछ समय के लिए मॉर्गन स्टार्क की मेंटर हो जाती है यहाँ पे दोस्तों। लेकिन एक और कैरेक्टर है जो कि बाद में टोनी स्टार्क के साथ काम करता है, जो कि हम लोग को आयरन मैन 3 में दिखाई देता है, जिसका नाम है हार्ली। हार्ली हम लोग को भले आयरन मैन के फ्यूचर में दिखाई देता है, लेकिन अगर आयरन मैन जिंदा होता है तो हार्ली और आयरन मैन अच्छा आयरन मैन टीम अप बनाते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग बात करें रोडी की, तो जैसा हम लोग ने आयरन मैन 2 में देखा था कि कैसे रोडी और आयरन मैन एक साथ काम करते हैं, इसी तरह दोस्तों हम लोग को टोनी स्टार्क और हार्ली भी एक साथ काम करते हुए नजर आते हैं। इन सब के अलावा दोस्तों अगर हम लोग बात करें टीम अप्स की, तो यहाँ पे आयरन मैन खुद की एक अपनी टीम बनाता है। यहाँ पे वो रखता है स्पाइडरमैन को, हार्ली को, शूरी को और बाकी जो भी न्यू कैरेक्टर्स आ रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल आयरन हार्ट को भी। जी दोस्तों, ये आयरन मैन की यंग एवेंजर्स की टीम होती और आयरन मैन ऐसा सुपर हीरो होता है जो कि यंग एवेंजर्स की टीम को बनाता है। तो दोस्तों बात कर लेता हूँ विलन्स की कि अगर ironman 4 movie होती तो इसमें विलन्स कौन होता है। तो दोस्तों यहाँ पे दो विलन सामने आ रहे हैं, पहला मोडॉक और दूसरा कैंग द कॉन्करर। अगर हम लोग मोडॉक की बात करें तो बहुत पुराना विलन है, हम लोग ने एनिमेटेड सीरीज में भी देखा होगा। लेकिन दोस्तों आप लोग को पता है कैंग द कॉन्करर से पहले मोडॉक का अपीयरेंस एंटमैन 3 मूवी में होने वाला था, लेकिन अचानक हम लोग को surprisingly Kang the Conqueror Ant-Man 3 में अपीयर होता हुआ नजर आ रहा है। यानी दोस्तों दोनों लोग एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड भी हो सकते हैं, क्योंकि दोस्तों मोडॉक एक ऐसा सुपर विलन है जो आगे जाके कभी भी Marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में आ सकता है और हो सकता है वो यंग एवेंजर्स टीम के लिए एक मेन सुपर विलन साबित भी हो। इन सब के बाद अगर हम लोग बात करें कैंग द कॉन्करर की तो, तो आगे जाके मेन विलन होगा। और अगर हम लोग बात करें डॉक्टर डूम की, डॉक्टर डूम एक ऐसा सुपर विलन है जिसकी दुश्मनी टोनी स्टार्क से बहुत पहले है। हालांकि अब Marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता, लेकिन अगर ironman 4 होती तो डॉक्टर डूम भी एक अच्छा विलन साबित होता अगर फैंटास्टिक 4 ironman 4 movie से पहले रिलीज होती है। लेकिन रही ये तो बात की बात, लेकिन चलिए बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट मूवी की जिसमें आयरन मैन का होना बेहद जरूरी है, जो कि है एवेंजर्स सीक्रेट वॉर। जी हाँ दोस्तों, भले बात करें करंट रियलिटी के आयरन मैन की या फिर बात करें किसी ऑल्टरनेट रियलिटी के आयरन मैन की, अगर इस मूवी में आयरन मैन नहीं रहेगा तो ये मूवी एक तरह से इनकम्प्लीट मूवी होगी। दोस्तों ये देखना है कि भले आयरन मैन हम लोग को what if के रूप में दिखाई दे रही है, लेकिन अगर आगे जाके कभी रियल लाइफ में ironman 4 movie बनती है तो किस टाइप की बनेगी। क्योंकि दोस्तों अगर हम लोग बात करें आयरन मैन और कैप्टन अमेरिका की, तो ये दोनों एक ऐसे Marvel कैरेक्टर है जिनका आगे जाके बहुत ज्यादा जरूरत हो सकता है। हालांकि अब Marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स काफी ज्यादा एक्सपेंड हो रहा है, इसमें बहुत से नए सुपर हीरोज आ रहे हैं, लेकिन फिर भी कुछ पुराने बेस सुपर हीरो की जरूरत पड़ेगी। इन लोग को किसी भी हालत में फिर से रिकास्ट करके रिबूट करना जरूरी हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों जब ये लोग आएंगे तभी आगे की मूवीज अच्छी साबित होगी। वैसे दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताइए कि आप लोग आयरन मैन और कैप्टन अमेरिका को फिर से देखना चाहते हैं कि नहीं, और अगर आपका आंसर हाँ है तो what if के अगले सीजन में इस टाइप के भी एपिसोड जरूर होने चाहिए। दोस्तों ये थी एक अमेजिंग अपडेट जो कि रिलेटेड थी what if की ironman 4 movie से। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वैसे आपकी क्या व्यूज है इस पर्टिकुलर टॉपिक पे, अपने व्यू जरूर कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आप ऐसे यूनिक सुपर हीरो कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाइएगा। Thank you for watching.